तो हेलो गाईस वेलकम टू माई न्यू ब्लॉग तो फ्रेंड्स आज हम आए हुवे हैं गेहू का खेत और आज हम आपको गेहू का भर्मन कराएंगे और गेहू दिखाते हैं गेहू कैसा होता है और देखने में कितना सुंदर लगता है गेहू का पौदा तो हमारे पीछे आ आज पास यह सिर्फ गेहूं है और अभी जो एक उसमें सिसा निकल चुका है गेहूं का और हम आपको दिखाएंगे कि गेहूं का सिसा कैसा लगता है काफी सुन्दर यहां का व्यू है तो फ्रेंड्स चलिए हम आपको दिखाते हैं गेहूं का कुछ नजाड़ा आप देख सक व्यू है कितना मस्त लगए वीव और सभी जो एक यहां सुबह साम देखने में काफी सुन्दर लग रहा है गेहूं का पोधा आप देख सकते हैं यह गेहूं है और आप दूर-दूर में देख सकते हैं कुछ मक्के भी लग यह हैं कुछ सरसो भी यह और यह आप जो देख रहे हैं उपड अपड़ में तार जल रहा है यह सिचाई के-लिए मोटर लगाए गया है और इसी सिचाई होती है तो तार काफ़ी दूर से आया हुआ है आप देख सकते हैं वहां सही आप направ किसी चाय हुती यह पतवन किया जाता है, ुआ है काफे सुंदर यहां का नजरा है और हर में देखी गेहूँ हापको नजदीक सी लिखाते हैं गेहूँ अभी कैसा हुआ है तो आप देख सकते हैं यह है गेहुं सभी गेहुं का नजर आप देखी ने काफी सुंदर है और आज पास आप देख सकते हैं यह सरसो में वह आपको चिमरी दिखाते हैं कियों को सरसो में भी चिमरी हो चुका है यह देखिए यह सर्सों का छिम्री काफी सुंदर है इसमें विदाना हो चुका है आप देख सकते हैं इधर भी है सर्सों इस सर्सों में छिम्री हो चुका है पकने के बाद इसको निकाल लिया जाता है और उसका तेल निकला जाता है आप देख सकते हैं यह चिम्री है सर्सों का काफी सुन्दर लगड़ा है आप देख सकते हैं कि आइस कि आप देख सकते हैं यहां गेहूं इसमें निकल चुका है और इसमें दाना भी होने बला है क्योंकि अभी दाना तो हुआ नहीं है तो इसमें दाना भी एब एक मायने में इसमें हो जाएगा आप देख सकते हैं पूरा फुट चुका है अभी जाओं में कि हुआ का नजड़ा कुछ इस परकार अपको दिखनी के लिए मिलेगा जाओं में और यहां कि हूँ काफी सुन्दर लगता है आप देख सकते हैं आप सकते हैं कि देख सकते हैं कि गेहू कितना कि देखें काफी मस्त लग रहा है जाइस सब्सक्राइब देख सकते हैं गेहूं में निकल चुका है सिसा और यह देखिए गेहूं का सिसा भी फली इसमें इकल चुका है सभी गेहूं में फली निकल चुका है आप देख सकते हैं और यहां से वहां देखिए पुरा गेहूं नजरा क्योंकि इसमें गेहूं निकल चुक आप देख सकते हैं यह है गेहूं और गेहूं का देखेट कितना सुन्दर लगड़ा है आज पास सिर्फ और सिर्फ गेहूं है यह देखने में कितना सुन्दर लगड़ा है तो गईस आप देख सकते हैं वहाँ पिजय की मक्का है और बीच में खाली है इसमें कोवी लगा था और इसमें भिण्डी लगड़ा है काफी सुन्दर यहां का भीव आप देख सकते हैं यहां का भीव काफी मस्त है फ्रंस आई होप आपको आज का ब्लोग पसंद आया होगा पसंद आया तो लाइक सेर करना न भूलिएगा तो मिलेंगे कल एक और ने ब्लोग वीडियो के साथ तब तक के लिए मुझे दिजिए इजाजा थैंक्यू धन्यवाद